हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to add new invitees from Calendly to Flodesk as subscribers. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप automatically Flodesk में सब्सक्राइबर क्रिएट कर सकते हैं जब भी कोई न्यू Invitee क्रिएट हो Calendly में। जी हाँ, ये पूरा प्रोसेस आप automate कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग Integration software है। अब जानते हैं प्रोसेस कैसे वर्क करता है। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ट्रिगर में हम लेंगे Calendly, एक्शन में हम लेंगे Flodesk। तो दोस्तों पूरे automation में क्या होगा, जब भी कोई Invitee क्रिएट होगा Calendly पे तो automatically वो Calendly वाला जो Invitee है वो एज अ सब्सक्राइबर क्रिएट हो जाएगा Flodesk एप्लीकेशन में। दोस्तों ये पूरा प्रोसेस बहुत ही सिंपल है, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की जरूरत नहीं है। अगर आप भी ये प्रोसेस सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो ये है Pabbly का लैंडिंग पेज और आप इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउज़र में टाइप करके pabbly dot com। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। मैं क्लिक करूँगा साइन इन वाली बटन पे क्योंकि मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट workflow का, उस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा जो बोल रहा है एंटर workflow नेम हियर। तो दोस्तों बेसिकली हमको यहाँ पे हमारी workflow को कोई नाम देना है। लेट से मैं मेरी workflow को यहाँ पे नाम देना चाहता हूँ add new invitees from Calendly to Flodesk as subscribers. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं आपकी workflow को इधर पे। उसके बाद आपको क्लिक करना है क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे automation में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर और एक्शन पे ही पूरा automation काम करता है। ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो, तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। बेसिकली ट्रिगर हमारे automation को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी automation में। तो यहाँ पे आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है और इस वाली फील्ड में आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ट्रिगर पे काम करेंगे, तो यहाँ से हम ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करेंगे। यहाँ पे हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी Calendly, तो हम यहाँ पे सिंपली टाइप करेंगे Calendly और नीचे से आपको Calendly चूज़ कर लेना है। उसके बाद ट्रिगर इवेंट आपको चूज़ करना है invitee created as a user, ठीक है। क्लिक करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है जो बोल रहा है कनेक्ट Calendly अकाउंट। तो बेसिकली हमको यहाँ पे Calendly का जो अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐड न्यू कनेक्शन का ऑप्शन, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ भी जा सकते हैं, और अगर आपने आपका कनेक्शन बिल्ड नहीं करा है तो आपको जाना है ऐड न्यू कनेक्शन के साथ, क्लिक करना है कनेक्ट विद Calendly और उसके बाद आपका जो ऑथराइजेशन है वो यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा। जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं हमारा Calendly का जो अकाउंट है सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया कनेक्ट, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन में पर्टिकुलर ये ऑर्गेनाइजेशन रहने दूंगा और यूज़र में भी मैं इस पर्टिकुलर यूज़र को ही रहने दूंगा, ठीक है। क्लिक कर दूंगा save and send test request वाली बटन पे और आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे शो हो रहा है waiting for response. User subscription scope only triggers the webhook for subscribed events that belong to the specific user, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो workflow है वो ट्रिगर जब ही होगा जब एक इवेंट क्रिएट होगा, मतलब बेसिकली एक इवेंट क्रिएट होगा Calendly में या सब्सक्राइब्ड इवेंट होगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, हम आ जाएंगे Calendly पर, यहाँ पे हम एक यूज़र को क्रिएट करेंगे, एक Invitee क्रिएट करेंगे इस पर्टिकुलर इवेंट के लिए, ठीक है। तो मैं व्यू बुकिंग पेज पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं एक Invitee को क्रिएट करता हूँ, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ट्वेंटी फर्स्ट हम चूज़ कर लेते हैं डेट और टाइम स्लॉट चूज़ कर लेते हैं टेन ए एम का, ठीक है। नेक्स्ट कर देते हैं और यहाँ पे हमको डिटेल्स फिल करनी है, तो यहाँ पे मैं डमी डिटेल्स फिल कर देता हूँ। फॉर एग्जांपल यहाँ पे फर्स्ट नेम देना चाहता हूँ मैं जॉन, लास्ट नेम दे दूंगा मिल्टन, ऑलराइट। ईमेल एड्रेस दे देंगे for example John at the rate Pabbly tues dot com और यहाँ पे एक रैंडम फ़ोन नंबर दे देता हूँ। ऑलराइट, क्लिक करेंगे स्केड्यूल इवेंट पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं confirmed you are schedule with Arpita Mandoli, ठीक है। अब हम आ जाएंगे Pabbly Connect पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमको रेस्पॉन्स भी रिसीव्ड हो गया है। यहाँ पे हमको ईमेल में शो हो रहा है John at the rate Pabbly tues dot com, first name received हो गया Invitee का जॉन मिल्टन उसका लास्ट नेम है और यहाँ पे क्रिएटेड एट मतलब किस पर्टिकुलर टाइम पे वो Invitee क्रिएट हुआ है वो हमको यहाँ पे शो हो रहा है। और उसके बाद यहाँ पे हमको फ़ोन नंबर रिसीव्ड हो गया उस पर्टिकुलर पर्सन का और यहाँ पे आप देख सकते हैं Asia Calcutta time, time zone है तो वो यहाँ पे शो हो रहा है। और उसके बाद हमको यहाँ पे कुछ अदर डिटेल्स शो हो रही हैं, ठीक है। तो दोस्तों हमारे automation का जो फर्स्ट स्टेप है वो हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है, मतलब हमने एक Invitee क्रिएट कर लिया है Calendly में। अब हम चाहते हैं कि जब भी कोई Invitee क्रिएट हो Calendly में तो उसको हम automatically as a subscriber create कर दें Flodesk में, ठीक है। तो इसके लिए हमको इधर पर एक्शन स्टेप में आ जाना है और एक्शन स्टेप में हमको यहाँ पे चूज़ करना है Flodesk। तो यहाँ आप सिंपली टाइप करें Flodesk और नीचे से आपको Flodesk चूज़ कर लेना है। उसके बाद एक्शन इवेंट में आपको चूज़ करना है क्रिएट और update subscriber, creates the new subscriber और अपडेट्स एन एग्जिस्टिंग वन, ठीक है। तो हम एक न्यू सब्सक्राइबर क्रिएट करेंगे यहाँ पे, तो हम यहाँ वाला एक्शन इवेंट चूज़ कर रहे हैं, क्लिक करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया जो बोल रहा है कनेक्ट Flodesk अकाउंट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको ऐड न्यू कनेक्शन का भी ऑप्शन है और सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का भी ऑप्शन है। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं या तो आप ऐड न्यू कनेक्शन के साथ भी जा सकते हैं। मैं यहाँ पे जाऊँगा सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ क्योंकि मैंने मेरा कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड कर लिया है। क्लिक करूँगा सेव वाली बटन पे। ऑलराइट, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो कनेक्शन है वो सक्सेसफुली बिल्ड हो गया, मतलब Flodesk का जो अकाउंट है सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया कनेक्ट। अब नीचे आप कुछ फील्ड देख सकते हैं जैसे कि field, field value, first name, last name, यहाँ पे कुछ अदर डिटेल्स देख सकते हैं, फ़ोन नंबर, कंपनी, और यहाँ पे हमको नजर आ रहा है save and send test request button. Okay, तो दोस्तों अब हमको करना है डेटा मैप, जो कि बहुत सिंपल स्टेप है। आपको कैसे करना है डेटा मैप मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको फील्ड चूज कर लेना है, तो choose by which you want to create और अपडेट सब्सक्राइबर। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक है ईमेल का, दूसरा सब्सक्राइबर आईडी। तो हमारे पास ईमेल आईडी है तो हम ईमेल आईडी के बेसिस पे एक सब्सक्राइबर क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो फील्ड वैल्यू में यहाँ पे आपको enter the field value for the subscriber, यहाँ पे हमने ईमेल चूज करा है तो यहाँ पे ईमेल आईडी हम मैप कर देंगे। अब मैपिंग कैसे करते हैं तो आपको इधर पर क्लिक करना है और ये दिख रहा है आपको प्रीवियस स्टेप का डेटा, ठीक है। प्रीवियस स्टेप पे जो रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है वो हमको यहाँ पे शो हो रहा है। इस पर आप क्लिक करें और यहाँ से आप ये ईमेल एड्रेस मैप कर दें जो आपको यहाँ पे रिसीव होगा। तो यहाँ पे हमको ईमेल एड्रेस रिसीव हुआ है John at the rate Pabbly dot com, तो हमने यहाँ पे मैप कर दिया, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट नेम हम मैप कर देंगे, फर्स्ट नेम हमारे पास यूज़र का, तो हम यहाँ पे सिंपली सर्च कर सकते हैं जॉन। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमको फर्स्ट नेम शो हो रहा है जॉन, ठीक है। उसके बाद हम लास्ट नेम मैप कर देंगे, तो लास्ट नेम भी हम सर्च कर लेंगे, यहाँ पे मिल्टन सर्च कर लेते हैं और यहाँ से हम लास्ट नेम मैप कर देते हैं जो कि है मिल्टन। ओके, उसके बाद send opt in confirmation email to subscriber, अगर आप भेजना चाहते हैं तो इसको येस कर दें या नो भी रख सकते हैं। ऑप्ट इन I P आप यहाँ पे डाल सकते हैं, ऑप्ट इन टाइम स्टैम्प डाल सकते हैं। मोबाइल नंबर हमको रिसीव हुआ था तो मोबाइल हम यहाँ पे मोबाइल नंबर हम यहाँ पे मैप कर देते हैं, तो मोबाइल नंबर है यहाँ पे हम सर्च भी कर सकते हैं। ओके, ये हमने सर्च कर लिया, ये हमने मोबाइल नंबर मैप कर दिया। और कंपनी में फॉर एग्जांपल हम अभी कंपनी डाल देते हैं पैबली। ओके, तो दोस्तों कुछ इस तरह आपको मैप करना है डेटा। अब मैपिंग का इंपॉर्टेंस क्या है वो समझते हैं। तो यहाँ पे मैंने डेटा जैसे मैप करा, यहाँ पे ईमेल आईडी मैप कर दी, यहाँ पे first name last name map कर दिया। तो इसकी मदद से क्या होगा दोस्तों, इसकी मदद से आपको हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट होगा जब भी आपका वर्कफ्लो रन होगा। तो वो डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट होना मतलब क्या हुआ कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने डेटा मैप कर दिया, तो जब भी कोई न्यू Invitee क्रिएट हुआ Calendly में तो उसकी डिटेल्स हमको रिसीव होंगी Pabbly Connect में, और हम चाहेंगे कि वो डिटेल्स के साथ एक सब्सक्राइबर क्रिएट हो, इसलिए यहाँ पे मैपिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं। मतलब ये जो वैल्यूज़ हैं ये चेंज हो जाएंगी जब भी कोई अनदर Invitee क्रिएट होगा Calendly में, तो उसकी वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी, मतलब वो रेस्पॉन्स हमको यहाँ पे शो होने लगेगा और उसके अकॉर्डिंग सब्सक्राइबर क्रिएट होगा Flodesk में। अगर कोई भी चीज़ हम मैनुअली टाइप कर रहे हैं तो वो हमेशा स्टैटिक रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने मैपिंग कर दी है। अब हम क्लिक करेंगे save and send test request वाली बटन पे। ऑलराइट, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमको एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स रिसीव हो गया, हमको आईडी रिसीव हो गई सब्सक्राइबर की, उसका स्टेटस है एक्टिव, ठीक है। ईमेल एड्रेस यहाँ पे शो रहा है, सोर्स है integration, इवेंट का नाम और first name last name John Milton, company में हमने पैबली डाला, यहाँ पे फ़ोन नंबर शो हो रहा है, ठीक है। क्रिएटेड एट मतलब किस पर्टिकुलर टाइम पे वो क्रिएट हुआ है वो भी यहाँ पे शो हो रहा है। इसका मतलब ये है कि हमारा जो automation हमने अभी क्रिएट करा है वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। आइए चेक करते हैं, मैं आपको ले चलता हूँ Flodesk पे और ये बताता हूँ कि ये person as a subscriber create हुआ है कि नहीं। तो मैं आपको ले चलता हूँ Flodesk पे। आ, ये है हमारी सब्सक्राइबर्स की लिस्ट, हम इधर करेंगे रिफ्रेश और जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं जॉन मिल्टन करके एक सब्सक्राइबर यहाँ पे क्रिएट हो गया, उसके ईमेल आईडी है John at the rate Pabblytudes dot com. तो दोस्तों इस तरह आप ये पूरा प्रोसेस कर सकते हैं। आइए समराइज़ करता हूँ कि इस पूरे automation में हमने क्या करा है। तो इस पूरे automation में हमने दो स्टेप में ये पूरा automation बनाया है। इसमें हमने ट्रिगर में लिया Calendly, ट्रिगर इवेंट में हमने लिया Invitee क्रिएटेड एज यूज़र, और एक्शन में हमने एक्शन एप्लीकेशन ली Flodesk, और एक्शन इवेंट हमने लिया क्रिएट और अपडेट सब्सक्राइबर, जिसकी मदद से हमने एक सब्सक्राइबर को क्रिएट कर लिया Flodesk में। तो दोस्तों कुछ इस तरह ये पूरा automation काम करता है। यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट, इसका मतलब ये है इंस्टेंटली हमको Pabbly Connect में रिस्पॉन्स रिसीव्ड होगा, मतलब तुरंत हमको रिस्पॉन्स रिसीव्ड होगा और तुरंत Flodesk में सब्सक्राइबर क्रिएट हो जाएगा जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा, ठीक है। तो आइए चेक करते हैं इसको रियल टाइम में। मैं आपको ले चलता हूँ Calendly पे और यहाँ पे मैं व्यू बुकिंग पेज को फिर से ओपन करता हूँ। यहाँ पे एक न्यू Invitee क्रिएट करता हूँ इस पर्टिकुलर इवेंट के लिए, ठीक है। फॉर एग्जांपल इस बार हम डेट रख लेते हैं ट्वेंटी सेकेंड और यहाँ पे टाइम स्लॉट में बुक कर देता हूँ टेन थर्टी का, नेक्स्ट कर दूंगा। यहाँ पे डिटेल्स फिल करता हूँ। लेट्स से यहाँ पे डिटेल्स में फर्स्ट नेम मैं देना चाहता हूँ टेस्ट, ओके, लास्ट नेम हम दे देते हैं यूज़र, ईमेल एड्रेस दे देते हैं हम test at the rate Pabblytudes dot com, ओके, यहाँ पे हमने एक रैंडम ईमेल एड्रेस दे दिया, फ़ोन नंबर हम दे देंगे एक random phone number. Okay, click करेंगे स्केड्यूल इवेंट पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कंफर्म, इसका मतलब ये है ये यूज़र क्रिएट हो गया, ये Invitee क्रिएट हो गया इस पर्टिकुलर इवेंट के लिए। अब हम क्या करेंगे, हम चेक करेंगे Flodesk और ये देखेंगे ये person as a subscriber create हुआ है कि नहीं। तो दोस्तों हमको कुछ नहीं करना है, हमने हमारा वर्कफ्लो एक बार बना लिया है, अब ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेटिकली काम करेगा। ठीक है, तो मैं आपको ले चलता हूँ Flodesk पे और यहाँ पे मैं करता हूँ रिफ्रेश। और जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं टेस्ट यूज़र करके एक सब्सक्राइबर यहाँ पे क्रिएट हो गया Flodesk में, उसका ईमेल एड्रेस है test at the rate pabbly dot com. तो दोस्तों कुछ इस तरह ये पूरा automation काम करता है। अगर आप भी इस automation को बनाना चाहते हैं या इस workflow को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस workflow की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप सेम workflow को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस workflow में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी integration बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपकी कोई क्यूरीज हैं या कोई डाउट है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको कोई प्राइस रिलेटेड इशू है तो आप इस लिंक पे जा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.